One million dollar equal to five point five C R in Indian currency. आपको कैसा घर मिलता है MELBOURNE AUSTRALIA में वो आपको दिखाऊंगा विदाउट एनी फिल्ट्रेशन, कोई कट भी नहीं मारूंगा Video में, एकदम ऑथेंटिक होगा। जिस घर में मैं रहता हूँ वही आपको Video दिखाऊंगा। ये घर अराउंड 300 square feet में फैला हुआ है और मैं आपको कोई भी कट नहीं मारूंगा Video में। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। ये है हमारा गराज जहाँ पर दो गाड़ी एक टाइम में खड़ी हो सकती हैं। मैं आपको थोड़ा सा पीछे करके वाइड शॉट भी दिखा देता हूँ कि घर कैसा लगता है। तो घर ये है। मैं एंट्री करूँगा मेन एंट्रेंस से, गराज से भी एंट्री हो जाती है ये वहाँ से राइट हैंड साइड से, बट मैं यहाँ से दिखाऊंगा आपको सो that कि मैं आपको पूरा का पूरा व्यू दे पाऊँ। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। This is the main entrance. Entrance में अंदर आते ही राइट हैंड साइड में एक रूम आता है जो कि मास्टर बेडरूम है। लेफ्ट हैंड साइड में हम सीधा चलेंगे। ये गराज अगेन जो कि मैंने आपको दिखाया बाहर से, गराज ऐसा लगता है जहाँ दो गाड़ियाँ खड़ी हो सकती है। फिर ये मैं बंद कर देता हूँ। राइट हैंड साइड में ये हमारा पेंटिंग रूम जहाँ पर फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी ये सब कर सकते हैं, उस चीज़ के लिए है। कॉमन रूम है, जितने भी बंदे घर पे रहते हैं वो सारे के सारे इसको यूज़ कर सकते हैं। फिर एक लेफ्ट हैंड साइड में आप देख सकते हैं, सॉरी राइट हैंड साइड में ये हमारा लिविंग रूम है जहाँ पर आप पी एस पी खेल सकते हैं, मूवी देख सकते हैं, टीवी देख सकते हैं, जो करना है वो आप कर सकते हैं। ये हमारा किचन है, ये पाइनएप्पल है, रेफ्रिजरेटर, माइक्रोवेव। वहाँ मैं खाना बना रहा था अपना, तभी मुझे एक आइडिया आया कि हम घर ही क्यों नहीं दिखा देता एक बार लोगों को, जो भी Australia आते हैं उनको कम से कम एक आइडिया हो जाएगा कि यहाँ पर एक एवरेज घर कैसा होता है। तो यहाँ का ये एकदम एवरेज घर है जो कि ये three B H K to four B H K होता है। ये घर फोर बी एच के है। ये हमारे भगवान की फ़ोटो है, आ, मेरे फेवरेट भगवान हैं कृष्ण भगवान, और वो हमारा वरांडा है। ये एक थोड़ा सा हमारा वरांडे के साइड में भी एक जगह है जो कि अभी पूरा का पूरा घास उगी हुई है वहाँ पर, तो मैं आपको वो नहीं दिखाना चाहूँगा, आप देखना भी नहीं चाहेंगे। तो हम वापस जाते हैं राइट हैंड साइड में। यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर एक और रूम है जो कि किसी और का है, तो मैं अंदर नहीं दिखाऊंगा आपको। बट लेफ़्ट हैंड साइड में आप ये देख सकते हैं हमारे पास एक भगवान का, भगवान का ये हमारा कॉमन रूम है जहाँ पर सारे भगवान के लिए हम यहाँ पर आते हैं, पूजा करते हैं। वापस जाऊंगा, ये हमारा एक कॉमन एरिया है और कॉमन एरिया में बाथरूम ऐसा लगता है।
मैं बाथरूम की एक बार लाइट ऑन कर देता हूँ। ये बाथरूम है हमारा। एंड then ये एक नॉर्मल वेस्टर्न सिस्टम है जो आप देखने में इंटरेस्ट नहीं होंगे, टॉयलेट कहते हैं इसको। और फिर ये हमारा लॉन्ड्री रूम है। लॉन्ड्री रूम में वो मेसी एरिया है थोड़ा, तो वो क्या ही दिखाऊँ मैं आपको। बट ये मेरी वॉशिंग मशीन, कपड़े मेरे ही धुल रहे हैं अभी। ये ऊपर ड्रायर है और यहाँ पर भी एक वार्डरोब दे रखा है, ये मैं बंद कर देता हूँ। फिर यहाँ पर आते हैं, यहाँ से आप तीन, आपको लगता होगा तीन रूम है, एक दो तीन। वो सामने वाला रूम नहीं है, वो सामने वाला एक नॉर्मल कबर्ड है जहाँ पर हम अपने शूज़ या जो भी एक्स्ट्रा सामान है वो रख सकते हैं। ये मेरा रूम है जो कि मैंने खोल के रखा हुआ है सो दैट आप सब देख पाएँ। ये मेरा ऑफिस टेबल है, मेरा ऑफिशियल लैपटॉप है, ये ऑफिशियल स्क्रीन है, ये मेरा पर्सनल लैपटॉप है जहाँ पर मैं वीडियो एडिट करता हूँ। ये मेरा बेडरूम है और यहाँ से बाहर की वादियाँ देख सकते हैं आप। ऐसा लगता है ज़्यादा अच्छी वादियाँ तो नहीं हैं। और आप कबर्ड में क्या है वो देखना नहीं चाहेंगे। मैं वापस आ जाता हूँ बाहर और यहाँ से मैं अपना डोर बंद कर देता हूँ। वापस जाएंगे, वापस जाके ये है पूरा घर। इसके बाद मैं आपको बाहर का एरिया भी दिखा देता हूँ, बाहर का एरिया कैसा लगता है, क्योंकि मैं जिस सबर्ब में रहता हूँ वो है डोरीन, जो कि अराउंड 40 मिनट्स अवे है फ्रॉम मेन सिटी MELBOURNE। मैं बाहर जाता हूँ, यहाँ पर आप बाइक्स खड़ी कर सकते हैं। एंड देन थोड़ी और पार्किंग है जो कि लेफ़्ट हैंड साइड में मिलती हैं। आप अप-, ये जगह थोड़ी यूरोप टाइप लगती है, काफ़ी अच्छी जगह है, काफ़ी शान जगह है। अभी तो कुछ गाड़ियाँ भी दिख रही हैं चलते हुए। शाम के टाइम कोई गाड़ी नहीं दिखती, मेरी गाड़ी वहाँ पर खड़ी होती है। एंड देन यहाँ पर रात को आपको कैंगरूज भी दिख जाएंगे, जो कि वाइल्ड कैंगरूज होते हैं बट कुछ करते नहीं हैं आपको, तो डरने की कोई बात नहीं होती। So this is the outside area of my house. कैसा लगता है ये मैं आपको यहाँ से भी दिखा देता हूँ। ये यहाँ पर ऐसा लगता है घर, बाहर से वहाँ तक घर है। और इसके बाद मैं आपको वापस अंदर आ जाता हूँ। जैसी टाइप की आपको वीडियो चाहिए आप मुझे बता दीजिएगा comment में, मैं आपको वैसी टाइप की वीडियो बना के दूंगा। अगर कोई Australia या दूसरी कंट्री जाना चाहते हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उस टाइप की वीडियो बना दूंगा। Australia के बारे में मुझे ज़्यादा नॉलेज है क्योंकि मैं काफ़ी साढ़े छः साल से यहाँ पर रह रहा हूँ। तो आप Australia के बारे में ज़्यादा पूछें तो मुझे बहुत खुशी होगी, मैं आपको सारी की सारी बता, बातें बता पाऊँगा। आपको जॉब कैसे मिलती है लोगों को यहाँ पर, स्टूडेंट लाइफ कैसी होती है, रियल लाइफ कैसी होती है, from student to being a citizen, मैं आपको सब दिखाऊंगा यहाँ पर। आप बस लाइक शेयर subscribe कर दीजिएगा, थोड़े और व्यूज़ बढ़ा दीजिएगा, और कुछ अच्छा लगे तो दुआ में भी याद रखिएगा। तब तक आप अपनी ख्याल रखिए और मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।